जय हिंद दोस्तों, जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल set Shivam Education पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैंने BA 1st year में जो सेमेस्टर सिस्टम लागू हुआ है और जो Rajasthan University jaipur द्वारा नए नए सिलेबस जो वेबसाइट पे अपलोड किए गए हैं उनको बता रहा हूँ। मैं अब तक पॉलिटिकल साइंस का, इंग्लिश लिटरेचर का और ज्योग्राफी भूगोल का जो सिलेबस है वो उसकी वीडियो क्लास अपलोड अपने यूट्यूब चैनल पर कर चुका हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक और नई सिलेबस की वीडियो देखने वाले हैं। ठीक है, पहली बात तो ये सिलेबस Rajasthan University jaipur का है। Rajasthan University jaipur से जयपुर ज़िले के और दौसा ज़िले के जो कॉलेजेस हैं वो एफिलिएटेड हैं, संबद्ध हैं, जुड़े हुए हैं। ठीक है, सिलेबस की बात हम आज करने वाले हैं। सेशन हमारा रहेगा 2023-24 का। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा ये जो सिलेबस है वो है एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स, यानी कि एबिलिटी मीन्स होता है योग्यता, एनहांसमेंट यानी बढ़ाना। ठीक है, यानी योग्यता को बढ़ाने वाला कोर्स ये रहने वाला है। ये कोई कंपलसरी सब्जेक्ट की तरह रहने वाला है। BA, BSc, BCom 1st year में ये जो सिलेबस है वो रहने वाला है। इस पेपर का नाम है दोस्तों Foundations of English Language a comprehensive introduction. ठीक है, इस पेपर का नाम इन्होंने क्या रखा है, Foundations of English Language, यानी इंग्लिश भाषा के आधार और एक कॉम्प्रहेंसिव इंट्रोडक्शन। इसको सिंपल शब्दों में आप General English कह सकते हो, सामान्य अंग्रेजी। ठीक है, इससे पहले भी जब एनुअल स्कीम चलती थी तब भी ये जो पेपर है वो लगता था और अब भी लगेगा General English का। आप इसको General English कह सकते हो, इतना बड़ा नाम याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो ये पेपर आपका किसका है, General English का। जिस तरह आपके इलेवन ट्वेल्थ में compulsoryenglish चलती थी, ठीक है, चाहे आपके पास आर्ट्स स्ट्रीम हो, चाहे साइंस स्ट्रीम हो या कॉमर्स स्ट्रीम हो, compulsoryenglish आपने पढ़ी थी। उसी प्रकार ये General English सब्जेक्ट है जिसका नाम इन्होंने Foundations of English Language a comprehensive education कर दिया है। ठीक है, तो देखिए, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर में इसका जो है आपके लिए पेपर लगने वाला है। परीक्षा हमारी रहने वाली है 2023-24। दोस्तों, ये जो सिलेबस है वो महाराजा सूरजमल बृज यूनिवर्सिटी वाले विद्यार्थियों के लिए भी रह सकता है या फिर ये चेंज भी हो सकता है। ध्यान दें, यदि महाराजा सूरजमल बृज यूनिवर्सिटी ने जब सिलेबस अपलोड करेगा अपनी वेबसाइट पर 2023-24 का General English का, तो हो सकता है उसमें जो है सिलेबस चेंज आए। ठीक है, तो इसीलिए मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये जो महाराजा सूरजमल बृज यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी रहेगा। हालांकि यूनिवर्सिटी ने अखबार में भी निकलवाया है और वैसे भी एक नोटिस जारी करके बताया है कि वही सिलेबस रहेगा जो Rajasthan University jaipur का रहेगा। ठीक है, अगर महाराजा सूरजमल बृज यूनिवर्सिटी का General English का सिलेबस अलग आता है तो उसकी भी वीडियो बना के मैं जो है बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे इन्होंने छोटा देखो मिट, मिट रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा General English लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये पेपर General English का ही है। अब इसकी क्लास की बात कर लेते हैं तो दो, दोस्तों BA 1st year में जिन्होंने एडमिशन लिया है, BSc 1st year और B.Com 1st year, ठीक है, BA, BSc, B.Com 1st year में जो विद्यार्थी हैं उन सब के लिए ये जो पेपर है वो लगेगा। ऐसा नहीं है कि केवल बीए वाले विद्यार्थियों के लिए ये जो पेपर है वो लगने वाला है, नहीं, BA, BSc, B.Com 1st year. ठीक है दोस्तों, इसके बाद कर लेते हैं क्रेडिट्स की। तो यहाँ पे 2 क्रेडिट रहने वाले हैं, मैक्सिमम मार्क्स 100 और minimum passing marks 40, duration three, three hours, यानी 3 घंटे का आपका पेपर रहने वाला है। ठीक है, कम से कम मार्क्स आपको चाहिए पास होने के लिए 40 और 100 नंबर का होगा पेपर। <coughs> अब यहाँ पे दो बातें निकल के आती हैं, यदि पेपर 100 नंबर का है तो क्रेडिट यहाँ पे 4 होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए, क्योंकि एक क्रेडिट जो इन्होंने बताया है वो 25 मार्क्स का बताया है। 2 क्रेडिट के हिसाब से आपके हो जाते हैं 50 मार्क्स, 2 क्रेडिट के हिसाब से आपके हो जाते हैं 50 मार्क्स। तो या फिर यहाँ पे 4 क्रेडिट करो तब ये बराबर में बैठेगा, या फिर इसको 2 क्रेडिट ही रहने दो, इसको 50 नंबर का पेपर करो। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से ये जो है थोड़ा सा इन इनबैलेंस सा है। ठीक है, संतुलन यहाँ पे जो है नहीं देखने को मिल रहा। दूसरी बात ये है कि ये इस जो पेपर के नंबर हैं वो केवल पासिंग एग्ज़ाम है, ये केवल आपको पास करना है, इसके जो नंबर हैं, मार्क्स हैं, वो नहीं जुड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, पहले भी नहीं जुड़ते थे, केवल पास करना होता था और अब भी शायद नहीं जुड़ेंगे।
तो ये केवल पास करना है एग्ज़ाम, इसके जो मुख्य अंक होंगे वो नहीं जोड़े जाएंगे और बाद में पता चल जाएगा अंक इसके जुड़ेंगे या नहीं जुड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है the pattern of the question paper will be as follows. ठीक है, तो इसमें आपकी चार यूनिट हैं। पहली बात, पेपर में कितनी यूनिट हैं दोस्तों? चार यूनिट हैं। यूनिट फर्स्ट है आपकी वोकेबलरी एंड ट्रांसलेशन की, सेकंड यूनिट है ग्रामर एंड यूजेस की, थर्ड यूनिट है कंप्रहेंशन की और फोर्थ यूनिट है दोस्तों कंपोजिशनल स्किल्स की। ठीक है, चार यूनिट में ये जो है पूरा डिवाइड रहने वाला है। और देखिए जो आपकी फर्स्ट यूनिट है वो बीस नंबर की रहेगी। ठीक है, वोकेबलरी एंड ट्रांसलेशन जो यूनिट है फर्स्ट वो आपकी बीस नंबर की रहने वाली है। और इसमें तीन शब्द, तीन चैप्टर आपके एक तरह से शामिल हैं, आप ये कह सकते हो। तो फर्स्ट इसमें जो चैप्टर है वो है होमोफोन्स एंड होमोनिम्स। ठीक है, होमोफोन्स एंड होमोनिम्स ये आपका रहने वाला है छः मार्क्स का। ठीक है दोस्तों, दूसरा इसमें है translation of five words from Hindi to English, यानी पांच शब्दों का अनुवाद हिंदी से अंग्रेजी, ये आपका रहने वाला है सेवन नंबर का। और तीसरा है translation of five words from English to Hindi, ठीक है, ये आपका रहने वाला है सेवन नंबर का। तो जब इनको आप जोड़ोगे छः सात सात को तो ट्वेंटी मार्क्स एक तरह से हो जाते हैं। ठीक है, ये आपकी होगी साहब फर्स्ट यूनिट। ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं सेकंड यूनिट की। सेकंड यूनिट है ग्रामर एंड यूजेस की, ग्रामर एंड यूजेस की जो कि है आपकी पंद्रह मार्क्स की, फिफ्टीन मार्क्स की। इसमें तीन चैप्टर हैं। पहला है एलिमेंट्स ऑफ ए सेंटेंस, ठीक है, एलिमेंट्स ऑफ ए सेंटेंस जो कि है फाइव मार्क्स का। दूसरा है टेंस, टेंस है फाइव मार्क्स का। और तीसरा है punctuation of a short passage with ten punctuation marks. ठीक है, पंचुएशन मार्क्स क्या होते हैं? कॉमा, फुल स्टॉप, सेमी कॉलन, ठीक है, ये जो हैं पंचुएशन मार्क्स होते हैं। तो आपको एक पैसेज पैराग्राफ दिया जाएगा छोटा सा, जिसमें आपको दस पंचुएशन मार्क्स लगाने हैं, उसके आपको पाँच नंबर मिलेंगे। तो इस तरह से ये जो है ग्रामर एंड यूजेस की जो सेकंड यूनिट है वो पंद्रह नंबर की रहने वाली है। डियर फ्रेंड्स, डियर स्कॉलर्स, यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें। तो दोस्तों, अब बात करते हैं यूनिट थर्ड की। यूनिट थर्ड आपकी रहने वाली है 45 मार्क्स की, ठीक है। कंप्रहेंशन देखिए, फॉलोइंग एसेज एंड स्टोरीज़, ये आपकी कुछ एसेज या स्टोरीज़ हैं, देख लीजिए ये तीन। ये किस किताब में से ली गई हैं? इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स में से किताब में से ली गई हैं। ये जो किताब है इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स वाली, ये मैकमिलियन पब्लिकेशन द्वारा छापी गई है for University of Rajasthan general English BA BCom BSc, ठीक है। ये एक बुक का नेम है, इसका कवर पेज भी मैं यहाँ पे जो है वो लगा दूँगा, उसको आप देख लीजिएगा और मार्केट में मिल जाए तो उसको ले आना, वो आपके काम की बुक हो सकती है। और आगे देखते हैं, candidates will be required to answer 5 questions out of 10 questions from the prescribed text. Each question will be of 5 marks. 5 marks का क्वेश्चन है और 5 क्वेश्चंस आपको हल करने हैं, ठीक है। तो 5 5 जा 25, ये क्या होंगे? क्वेश्चन आंसर होंगे, ठीक है। इन तीन में से क्वेश्चन आंसर होंगे जो कि 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनमें से कोई 5 आपको करने हैं, प्रत्येक क्वेश्चन 5 नंबर का होगा, 25 मार्क्स आपके हो जाएंगे। तो तीन चैप्टर वो कौन-कौन से हैं? पहला है बर्नार्ड शॉ का spoken English and broken English. Second है आपका रस्किन बॉन्ड का, जो कि है नाइट ट्रेन एट देओली, ठीक है। और नेक्स्ट है M K Gandhi, Mohandas Karamchand Gandhi, the birth of Khadi, ठीक है। तो ये आपके तीन चैप्टर हैं जिनसे पांच क्वेश्चंस, दस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 5 के आपको उत्तर लिखने हैं, प्रत्येक क्वेश्चन 5 नंबर का होगा, 25 मार्क्स आपके हो जाएंगे। इसके अलावा इनमें से क्या पूछा जाएगा वो भी यहाँ पे बताया हुआ है। एक अनसीन पैसेज पूछा जाएगा, <coughs> ठीक है। अनसीन पैसेज यानी इनमें से नहीं होगा वो, ठीक है। अनसीन तो अलग ही आएगा, जिसमें से 5 क्वेश्चंस देने हैं आंसर, टू आंसर 5 क्वेश्चंस, 15 नंबर का, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन 3 नंबर का उसमें हो जाएगा। तो एक तो अनसीन पैसेज आएगा, उसके अलावा क्या आएगा, 1 vocabulary question of 5 words from the given passage. Given passage से 5 वर्ड्स के वोकेबलरी क्वेश्चन आएगा। वोकेबलरी क्या होती है? Synonyms, antonyms, one word substitution, ये आपका वोकेबलरी होता है। तो इसमें से 5 वर्ड्स का वोकेबलरी का क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि 5 नंबर का होगा। तो 25, 15 और 5 ये आपके 45 नंबर हो जाते हैं कंप्रहेंशन में से। अब बात करते हैं यूनिट फोर्थ की, जो कि है कंपोजिशनल स्किल्स, ठीक है, compositional skills 20 marks. Composition part है ये आपका। कंपोजिशन का मतलब होता है लेटर राइटिंग, स्टोरी राइटिंग, ठीक है, रिपोर्ट राइटिंग और जो भी है वो इसमें कंपोजिशन रचना भाग में आ जाएगा, ठीक है। <coughs> तो एक तो आपको देखने को मिल रहा है फॉर्मल लेटर, फॉर्मल लेटर होते हैं, इनफॉर्मल लेटर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मल लेटर आपको दिए हैं। उसके अलावा राइटिंग ईमेल्स, तो ईमेल्स आपको दिए हैं, ये दोनों आपके 10 नंबर के हैं। और दूसरा है पैराग्राफ राइटिंग, यानी कि आपको एक पैराग्राफ पे टॉपिक दे देगा, जैसे दे दिया करप्शन, ठीक है, डिजिटल इंडिया, तो इस तरह से एक टॉपिक दे देगा, टाइटल दे देगा, उस पर आपको पैराग्राफ लिखना है, कितने वर्ड्स में लिखना है यहाँ पे वो चीज़ नहीं बताई गई है, पर ये बताया गया है कितने नंबर का आएगा, 10 नंबर का आएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये था आपका बी फर्स्ट सेमेस्टर का General English का सिलेबस, ठीक है, जो कि BA, BSc, BCom तीनों के लिए फर्स्ट सेमेस्टर में एग्ज़ाम लगेगा इसका, ठीक है दोस्तों। <coughs> अब बात करते हैं सेकंड सेमेस्टर की। सेकंड सेमेस्टर में भी आपका General English का जो है सब्जेक्ट लगने वाला है। यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं सेम वही हैं जो फर्स्ट सेमेस्टर में थी। क्रेडिट 2 हैं, मैक्सिमम मार्क्स 100 हैं, मिनिमम पासिंग मार्क्स 40 हैं और ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम है 3 आवर्स, 3 घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा। तो देखिए दोस्तों, इसमें क्या सिलेबस इन्होंने यहाँ पे रखा है, सेम उसी की तरह फर्स्ट सेमेस्टर की तरह बिल्कुल 4 यूनिट यहाँ पे भी देखने को मिली हैं। फर्स्ट यूनिट है वोकेबलरी एंड ट्रांसलेशन की, उसमें भी सेम ही थी। सेकंड यूनिट है इसमें ग्रामर एंड यूजेस की, थर्ड यूनिट है कंप्रहेंशन की और फोर्थ यूनिट है कंपोजिशन की, सेम है, ठीक है। अब देखिए, अब आप अंतर देखते हुए चलना। यूनिट फर्स्ट है वोकेबलरी एंड ट्रांसलेशन की, तो उसमें था क्या, इसमें तो है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, एंटोनिम्स और सिनोनिम्स, ठीक है। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स इसमें है। सिनोनिम्स यानी पर्यायवाची शब्द, एंटोनिम्स यानी विलोम शब्द, अपोजिट वर्ड्स, और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन यानी शब्द समूह के लिए एक सार्थक शब्द, ठीक है। A place where cows live, ठीक है, a place where patients are treated, ठीक है, hospital. A person who treats patients, तो doctor. A place where स्टूडेंट्स रीड स्कूल, ठीक है। तो इस तरह से जो है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पूछे जाएंगे, एंटोनिम्स पूछे जाएंगे, सिनोनिम्स पूछे जाएंगे। और उसमें फर्स्ट सेमेस्टर में होमोनिम्स थे और होमोफोन्स थे, ठीक है। तो अब बात करते हैं आगे, इसमें है translation of 5 sentences from English to Hindi, और तीसरा है इसमें translation of 5 sentences from English to Hindi. यानी उसमें तो था फर्स्ट सेमेस्टर में 5 शब्दों का, वर्ड्स का ट्रांसलेशन, इसमें है 5 सेंटेंसेस, 5 वाक्यों का अनुवाद इंग्लिश टू हिंदी और इंग्लिश टू हिंदी और हिंदी टू इंग्लिश, ठीक है, <coughs> इस तरह से। और मार्क्स आपके सामने यहाँ पे लिखे हुए हैं। इसके अलावा देखते हैं यूनिट सेकंड की बात करें, ग्रामर एंड यूजेस की, उसमें भी ग्रामर एंड यूजेस था, तो इसमें है transformation of sentences, direct and indirect narration, active and passive voice और मॉडल्स, ठीक है। तो ये आपका ग्रामर का है सेक्शन। उसके बाद आ जाते हैं कंप्रहेंशन पर, ठीक है। कंप्रहेंशन में 25 मार्क्स हैं, वही, वही सेम बुक है जो वहाँ पे लिखी हुई थी मैकमिलियन की इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स, जो कि प्रेस्क्राइब्ड है university of Rajasthan general English के लिए, BA, BCom, BSc के लिए, ठीक है। अब क्या लिखा हुआ है आगे कि दो आंसर, 4 में से किन्हीं दो आंसर्स के क्वेश्चन के जवाब देने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन 5 नंबर का होगा, 10 मार्क्स, ठीक है। वहाँ पे जो है 25 मार्क्स का था, यहाँ पे ये 10 नंबर का है। तो यहाँ पे दो चैप्टर दिए हुए हैं, जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, ए ट्रस्टी विद डेस्टिनी, और दूसरा है मार्टिन लूथर किंग जूनियर, ठीक है, आई हैव अ ड्रीम। तो ये जो दो ऐसे या स्टोरी हैं, ठीक है, इनमें से 4 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनमें से 2 के आपको जवाब देने हैं, 10 नंबर का रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन 5 नंबर का रहेगा। उसके अलावा देखिए एक अनसीन पैसेज पूछा जाएगा जिसमें से 5 क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं, तो ये इस तरह से यहाँ पे हो जाएगा 10 नंबर का। इसके अलावा एक वोकेबलरी का क्वेश्चन पूछा जाएगा 10 वर्ड्स का गिवन पैसेज से। तो इस तरह से आपका ये कंप्रहेंशन वाला जो यूनिट है वो रहने वाली है। नेक्स्ट है यूनिट फोर्थ, <coughs> कंपोजिशन भाग जो कि 30 नंबर का इन्होंने रखा है, सीवी, जॉब एप्लीकेशंस, ठीक है, करिकुलम वाइटे, जॉब एप्लीकेशन जैसे टीचर की जॉब के लिए स्कूल में अप्लाई करना या कॉलेज में अप्लाई करना, प्रोफेसर की जॉब के लिए किसी कॉलेज में अप्लाई करना, न्यूज़पेपर रिपोर्ट, ठीक है, और रिपोर्ट यहाँ पे जो है वो रिपोर्ट राइटिंग का भी यहाँ पे जिक्र किया गया है। 30 नंबर का आपका कंपोजिशन का जो भाग है वो किया गया है। तो 30 और 25, 55 और 20, 75 और 25, 100, ठीक है, 100 नंबर का आपका जो है ये पेपर हो जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने बात की General English सब्जेक्ट की, जो कि BA 1st year, BSc 1st year और B.Com 1st year के लिए कंपलसरी सब्जेक्ट रहने वाली है। आशा करता हूँ आपको जो है आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल्द ही जनरल हिंदी, सामान्य हिंदी का भी जो सिलेबस है वो सिलेबस है मैं उसे अपलोड करने वाला हूँ। यदि आपकी कोई प्रॉब्लम है, क्वेरी है, समस्या है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अपने दोस्तों के लिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you for watching our video. धन्यवाद।